वेलकम बैक दोस्तों। गाइस दोनों सीट को, जैसे यहाँ पे हमारी दो सीट है नेम एंड स्कोर जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। अब गाइस दोनों सीट को मेरे को लिंक लिंक करना है आपस में, मतलब मुझे बताना है कि दोनों सीट में आ, कुछ ना कुछ कनेक्शन है। तो आप कनेक्शन कैसे शो कर सकते हैं? कनेक्शन शो करने के लिए दोस्तों आपको पहले इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा डेटा मॉडल में। अब डेटा मॉडल में आप इसे कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं वो मैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। डेटा मॉडल का दोस्तों काम यही होता है कि आप जितनी भी शीट उसमें कनेक्ट करते हैं तो वो आपको मैचअप करने में मदद करता है, मतलब वहां से आप डायरेक्टली दो शीट को आपस में मैच कर सकते हैं। तो वो कैसे करना है दोस्तों, तो गाइस यहाँ पे जो हमने पावर पिवट का टैब इनेबल किया था उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ऐड To डेटा मॉडल। आपको यहाँ पे डेटाबेस के बीच में कहीं भी क्लिक करना है और simply add to data model के ऊपर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना है एंड आपके सामने एक नई विंडो ओपन होगी। सो गाइस यहाँ पे मेरे सामने एक नई विंडो ओपन हो चुकी है, बिल्कुल ये अलग डिफरेंट विंडो ओपन हुई है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं। आ, हमारी जो मेन सीट थी वो बैक में पीछे आपको दिखाई दे रही होगी और यहाँ पे हमारी जो सीट है उसका नाम क्या है दोस्तों, पावर पिवट फॉर Excel. मतलब ये एक अलग ही प्रोग्राम है। Excel के अंदर बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम हैं जो अभी तक आप सब नहीं जानते हैं दोस्तों। तो उसमें से एक प्रो, प्रोग्राम है दोस्तों पावर पिवट। इसने दोस्तों एक अलग ही हमको Excel सीट दी है जिसमें Excel वाले जो कॉमन फंक्शन होते हैं वो नहीं है, इसके खुद के अलग फंक्शन है दोस्तों। सिर्फ तीन टैब है इसमें, home tab, design tab and advance tab. तो गाइज अभी हम बात करते हैं सिर्फ Pivot Table की। यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाता है Pivot Table. यहाँ पे दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है Pivot Table. अब इसमें दोस्तों आपको क्या करना है, तो गाइस अभी सिंपली हमको कुछ भी नहीं करना है क्योंकि हमने सिर्फ एक ही सीट यहाँ पे ऐड की है। लेकिन हम Pivot Table तभी यूज करेंगे जब हम दो सीट को कंबाइन कर लें दोस्तों। दोनों को कंबाइन करने के बाद हम Pivot Table यूज करेंगे तो हम दोनों का डाटा एक साथ यूज कर सकते हैं। तो अब दोस्तों वापस आपको अपनी मेन सीट में आना है। मेन सीट में आने के बाद दोस्तों आपको दूसरी सीट सिलेक्ट करनी है एंड अगेन यहाँ पे ऐड To डेटा मॉडल के ऊपर क्लिक करना है एंड सिंपली आपको ओके कर देना है। सॉरी यहाँ पे गलती हो गई, डेटाबेस के बीच में आपको क्लिक करना है, कहीं भी रैंडम कहीं भी आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद ऐड To डेटा मॉडल के ऊपर क्लिक करना है, आपकी वापस से वही सीट ओपन होगी दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं पावर पिवट फॉर Excel, आपकी जो न्यू विंडो ओपन हुई थी वही आपकी ओपन होगी। यहाँ पे दोस्तों आप दो सीट देख सकते हैं, टेबल नंबर वन जो हमने पहले ऐड की थी वो, एंड टेबल नंबर टू जो हमने स्कोर वाली सीट ऐड की वो दोस्तों। अब गाइज यहाँ पे दोनों सीट मैंने ऐड कर दी, क्या अब मैं Pivot Table पे क्लिक करूंगा तो क्या पावर पिवट इसका Pivot Table बना देगा? तो गाइस इसका आंसर है बिल्कुल भी नहीं। पावर प्ले पावर पिवट तब तक आपका Pivot Table नहीं बनाएगा जब तक आप दोनों टेबल के बीच में, दोनों सीट के बीच में कोई कनेक्शन उससे नहीं बताएंगे। अब कनेक्शन बताने का दोस्तों एक सबसे आसान तरीका क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। आपको सिंपली दोस्तों होम टैब में आना है। होम टैब में आने के बाद आपको यहाँ पे एक व्यू का सेक्शन मिल जाएगा एंड यहाँ पे दोस्तों आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, data view and diagram view. तो हम डायग्राम व्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप से हमें ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे दोस्तों। एंड डेटा व्यू में दोस्तों जो हमारा मेन डेटा था उधर से आपको जो पहले आप देख रहे थे वो डेटा व्यू था दोस्तों। तो सिंपली दोस्तों हम डायग्राम व्यू कर देते हैं। अब गाइस हम मैच करते हैं हमारे दो डाटा, मतलब यहाँ पे जो कॉमन लिंक है वो है स्टूडेंट आईडी। तो सिंपली दोस्तों दोनों को आपको मैच करने के लिए, दोनों को लिंक करने के लिए आपको क्या करना है, आपको अपने माउस का एरो लेना है, आपको लेफ्ट क्लिक करना है स्टूडेंट आईडी से लेके एंड यहाँ पे दोस्तों आपको लेफ्ट क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे एक लाइन देख सकते हैं दोस्तों, अभी मैंने लेफ्ट की होल्ड करके रखा है अपने माउस का। यहाँ पे दोस्तों जो भी डाटा आप लिंक करना चाहते हैं, सपोज स्टूडेंट आईडी मेरा फर्स्ट पे नहीं सेकंड पे होता तो मैं सेकंड पे लाके इसे ड्रॉप कर देता, लेकिन स्टूडेंट आईडी फर्स्ट पे दोस्तों तो यहाँ पे लाके अपना माउस ड्रॉप कर देता हूँ। तो यहाँ पे कुछ सेकंड का टाइम लगेगा दोस्तों, पावर पिवट हाँ ये दोनों सीट के डाटा को लिंक कर रहा है। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे हमारा डेटा है वो लिंक हो चुका है। अब सिंपली दोस्तों आपको इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको Pivot Table के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक किया दोस्तों वो विंडो हमारी क्लोज हो चुकी है। हमारे पास न्यू एक टैब आ चुका है जिसमें पूछता है कि power pivot sorry pivot table आपको सेम शीट में बनाना है या किसी न्यू वर्क वर्कशीट में बनाना है। तो सिंपली न्यू वर्कशीट के ऊपर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे ओके दे देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे मिल जाते हैं दो अलग-अलग ऑप्शन जिसके अंदर आपको दोनों सीट के डेटा मिल जाते हैं दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों आपको स्टूडेंट आईडी मिल जाता है, जो हमारा जो कॉमन लिंकअप था वो स्टूडेंट आईडी था। उसके बाद दोस्तों आपको नाम मिल जाता है, यहाँ पे आपको ग्रुप मिल जाता है एंड फेवरेट सब्जेक्ट, और आपको मिल जाता है स्कोर मार्क्स। तो सिंपली दोस्तों Pivot Table को जैसे हम एडिट, एडिट करते थे सेम उसी तरह से आपको इसे एडिट करना है।